लो जी, आज तो तैयारी हो गई है पापड़ी चाट बनाने की। नमस्कार दोस्तों, Cook with Passion में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं पापड़ी। जी हाँ, वही पापड़ी जो हम पापड़ी चाट में खाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिया है यहाँ पर एक कप मैदा और अब हम इसमें मिलाएंगे हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। और इसी के साथ हमने इसमें मिला दिया है जीरा हाफ टेबल स्पून। अब इन सबको कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। और यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप तेल लिया था, रिफाइंड ऑयल, लेकिन पूरा नहीं लगा है तो थोड़ा-थोड़ा कर कर ही आप डालिएगा। और आटे को इतना मसलिएगा कि इसके अच्छे से लड्डू बनने लगे, जो कुछ इस तरह से। जब यह लड्डू बनने लगेगा तो हम पानी का इस्तेमाल करेंगे और इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। पानी भी आप थोड़ा-थोड़ा करके ही डालिएगा, नहीं तो आटा गीला हो सकता है। दोस्तों, आप कोई भी डो तैयार कर रहे हो, अगर आपने आटा इतना गूथा कि आपका हाथ बिल्कुल साफ हो गया, साथ में वो बर्तन भी बिल्कुल साफ है, तो इसका मतलब डो बहुत अच्छा बना है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। 10 मिनट बाद देखिए यह कुछ इस तरह का। तो अब हम इसे एक बार फिर से गूंथ लेते हैं हल्का सा, और अब इसे एक साइड में रख देंगे। अब इसकी हम लोइयां ले लेंगे। आप चाहें तो छोटी-छोटी लोइयां तोड़कर भी छोटा-छोटा पूड़ी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बड़ा ली हूँ, एक साथ कई बनाऊंगी। तो आटे को इस तरह से हम गोल कर लेंगे और अब चकले पर हम इसकी एक रोटी तैयार कर लेते हैं। थोड़ा सा आटा से डस्टिंग करेंगे और फिर इसकी हम तैयार करते हैं एक रोटी। रोटी यह बहुत पतली नहीं होगी और बहुत मोटी भी नहीं होगी। देखिए यह कुछ इस तरह की होगी। तो बस यह रोटी बनकर तैयार है। तो अगर आपके पास कटर है तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए, वरना घर में कोई भी गोल सी चीज़ है तो उसका इस्तेमाल करते हुए आप गोल गोल इसे काट लीजिए। तो यह देखिए यहाँ पे एक साथ कई पापड़ी बनकर हो गई है तैयार। तो अब हम एक्स्ट्रा जो हमारा डो है उसको निकाल लेते हैं और अब एक फोक की मदद से हम इसमें छेद कर देंगे। छेद इसलिए करते हैं कि यह फूले ना और यह एक अच्छी सी पापड़ी बनकर तैयार हो जाए। तो अब हम इसी तरह से सभी पापड़ी तैयार करेंगे और इसे ढक देंगे ताकि यह सूखे नहीं। और अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें रिफाइंड ऑयल डाल देंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। गर्म जब हमारा तेल हो जाएगा तो इसमें हम एक एक पापड़ी डाल देंगे।
और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम तल लेते हैं। फ्लेम को आप मीडियम टू लो पर ही रखिएगा। तो यह बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन हो गया है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। और इसी तरह से सभी पापड़ियों को आप तल लीजिएगा। तो ये देखिए, इतने कम आटे में इतनी सारी पापड़ी बनकर हो गई है तैयार। तो आप बनाइए अब इसके बाद इसकी अच्छी सी पापड़ी चाट। यह देखिए, मैं इसे तोड़ती हूँ और ये कितनी आसानी से टूट जाता है, बहुत ही क्रिस्प बना है। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अब इसकी बना लेते हैं पापड़ी चाट। तो यहाँ पे मैंने चार पापड़ी लिए हैं और अब हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा बॉयल किया हुआ आलू, साथ में गया हरी चटनी और इसी के साथ इमली की चटनी और इसके ऊपर हम डाल देंगे खूब ढेर सारा सेव। <laughs> जी हाँ दोस्तों, और अब इसके ऊपर हम डालते हैं हल्का सा गाजर। अगर आपके पास गाजर है तो गाजर इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो फिर आप मूली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यह गया प्याज और इसी के साथ ऊपर जाएगा चाट मसाला। और एक बार फिर हम इसे ऊपर से ग्रीन चटनी डालेंगे और डाल देंगे मीठी चटनी। और अब एक पापड़ी तोड़कर हमने इसमें डाल दिया है तो यह पापड़ी चाट बनकर हो गई है तैयार। तो दोस्तों, आपको हमारे वीडियोस कैसे लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक रखिए आप लोग अपना ख्याल। नमस्कार।